राम राम जी सभी भाइयों को। भाई साहब आज मैं बहुत दुखी हूँ, मतलब इतना दुखी हूँ मेरे को बोलिया भी नहीं जा रहा, मेरी छाती फटी जा रही है। अब आप यूँ पूछोगे भाई बाबा इतना दुखी क्यों है? बाबा लोग को तो सुख दुख से ऊपर रहना चाहिए, संसार के सुख दुख बाबा लोग को तो प्रभावित नहीं करने चाहिए। पर भाई यकीन मानिए बाबा आज घना दुखी है। बाबा क्यों दुखी है? क्योंकि जंगल के भेड़िए बहुत दुखी हैं। जो जंगल में भेड़िए होता है, आपने डिस्कवरी चैनल देखा है? डिस्कवरी चैनल में होता है ना कि वो भेड़िए जो है किसी एक जानवर ने घेर ले, कोई मेमना, कोई हिरण, कोई विल्डरबीस्ट, कोई जीब्रा, फिर सारे दस बारह पंद्रह बीस भेड़िए मिलके उस का शिकार करते हैं। और भेड़ियों की एक बड़ी खासियत होती है कि वो उस अपने शिकार को थका लेते हैं, इतना दौड़ाते हैं, इतना दौड़ाते हैं, वो बेचारा दौड़ दौड़ के थक जाता है, फिर जब गिर जाता है तो जिंदा ही खा जाते हैं भेड़िए, मरने का इंतजार नहीं करते। तो भाई साहब जंगल के भेड़िए बहुत दुखी हैं और बाकायदा भेड़ियों ने कई बार मीटिंग कर ली और बोला जी हम भेड़िया भेड़िए क्यों दुखी हैं? कि भेड़िए जो हैं, मेमने भेड़ें जो है ना बेचारी, भेड़ के बच्चे, उनकी सुरक्षा को लेके बहुत चिंतित हैं कि भाई जंगल में भेड़ें और भेड़ों के बच्चे, बकरी के बच्चे सुरक्षित नहीं हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सरकार कुछ नहीं कर रही, उनकी ज़िंदगी खतरे में है। और भेड़िए जो है मेमनों की सुरक्षा के लिए एक बाकायदा सरकार बनाना चाहते हैं कि हम जो जंगल का राज है वो सही नहीं है और हम अब भेड़िए जो है मेमनों की सुरक्षा करेंगे। मेमनों के कल्याण के लिए भेड़ियों ने संघ बनाया है और भेड़िए अब जो है भेड़ों और मेमनों की चिंता में मरे जा रहे हैं। बाय गॉड, एक हमारी भेड़िया है जी, साक्षी मलिक, नाम तो था मलिक, इसने डबल के एच कर लिया ख, मलिक जी की एक फेसबुक पोस्ट आई है जी, वो मैं पढ़ के सुना दूं आपने, थोड़ा सा दुखी आप भी हो लो। मलिक जी लिख रही हैं, सभी देशवासियों को मेरा नमस्कार। अंडर 15 और अंडर 20 के नेशनल दो बार रद्द हो गए। ओहो हो हो हो, ये तो बहुत गलत हो गया भाई।
और कुश्ती का भविष्य अभी भी अंधकार में चल रहा है। ओ तेरी रे, कुश्ती के भविष्य की तो वाकई बड़ी चिंता है। कई किलो तो वजन कम हो गया साक्षी का, आपको पता है, 20-25 किलो वजन कम हो गया। अब कहती बिल्कुल ढांचा सी रह गई है वो, बिल्कुल ओड पतली सी होगी जी। कुश्ती का भविष्य अभी भी अंधकार में चल रहा है। दो बार अंडर 15 और अंडर 20 कैंसिल होगी। कौन सी अंडर 15 अंडर 20? जो एडहॉक कमेटी कराओ थी, भेड़ियों की जो यूनियन थी ना, भेड़ियों ने संघ नहीं बनाया था मेमनों की सुरक्षा के लिए, तो भेड़िया संघ की जो अंडर 15 अंडर 20 नेशनल थी वो दोबारा कैंसिल हो गई। पहले तो ग्वालियर में होनी थी, वो कैंसिल करी, फिर पटियाले में होनी थी, वो भी कैंसिल कर दी। ऐसी स्थिति में कुश्ती को बच, कुश्ती जहां पर भी कुश्ती है वहां पर उसको मेमना पढ़ो। ऐसी कुश्ती में मेमने को बचाने के लिए पिछले वर्ष हम सब भेड़ियों द्वारा किया गया संघर्ष, भेड़िए मेरे व अन्य भेड़ियों द्वारा किया गया त्याग बेमानी नजर आ रहा है, जिस वजह से मैं मतलब भेड़िया, मादा भेड़िया, जिस वजह से मादा भेड़िया मानसिक रूप से दुखी और कमजोर होती जा रही है। मैंने नहीं कही थी 20-25 किलो वजन छोरी का घट गया, आप लोगों को कोई चिंता ही नहीं है, ये तो गलत बात है भाई। नहीं, 20-25 किलो वजन घटे पाछा आदमी बच क्या जा है, हा? लेकिन उन गरीब माता पिता को देखती हूं, माता यहाँ पे माता गरीब माता पिता मतलब भेड़े, कुश्ती जगत की जो भेड़े हैं, लेकिन जब उन गरीब भेड़ों को देखती हूं जो अपना पेट काट काट कर अपने मेमनों का भविष्य कुश्ती में देख रहे थे, आपको बार बार आवाज उठाने के लिए तैयार करते हैं। ए भेड़ियों, बार बार आवाज उठाओ मेमनों की सुरक्षा के लिए। भेड़िए आवाज उठाएंगे अब मेमनों की सुरक्षा के लिए। यदि सरकार संजय सिंह से इतनी डरी हुई है तो सरकार को एडहॉक कमेटी बनाकर जयपुर में नेशनल कराने का दिखावा नहीं करना चाहिए था। सरकार संजय सिंह से डर गई है और सरकार एडहॉक कमेटी बना के जयपुर में नेशनल कराने का दिखावा कर रही थी। अब तो भेड़ियों ने भी मान लिया कि जयपुर का नेशनल दिखावा था। मैं तो भाई साहब ये बात पिछले 2 महीने से कहता आ रहा हूं कि भाई वो एडहॉक कमेटी का नेशनल दिखावा है, एक फर्जी संस्था द्वारा कराया गया फर्जी टूर्नामेंट है। एक ऐसी संस्था जिसके पास नेशनल कराने का मैंडेट ही नहीं है, वो नेशनल करा रही है और तुम सब पिछवाड़े पे गुलाल पोत के डांस कर रहे हो। चश्मा लगा लूं भाई, चश्मा बगैर नहीं कम दिखा है।
बल्कि डंके की चोट पर संजय सिंह को बहाल करके ये छूट दे देनी चाहिए कि अब तक महिला पहलवानों का जो यौन शोषण बंद कमरों में होता था वो अब खुलेआम शुरू कर दो। ये बहुत ही आपत्तिजनक बयान है। आप हमारी महिला पहलवानों के लिए ये टिप्पणी कर रही हैं कि अब चूंकि संजय सिंह की wfi आ गई है, पूरी तरह उसने कामकाज शुरू कर दिया है क्योंकि यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने मान्यता दे दी है, इसलिए अब हमारी बच्चियों का यौन शोषण सरेआम होगा। इस प्रकार के बयान देके मैं हमेशा से कहता हूं कि अरे भेड़ियों, तुम हमारी बच्चियों को क्या मैसेज दे रहे हो, उनके पेरेंट्स को क्या बता रहे हो? मतलब एक बात बताइए ना, जब आप इस टाइप की पोस्टें लिखते हैं, इस टाइप के बयान देते हैं और उसको पूरा देश और हरियाणा का पूरा समाज पढ़ता है, तो वो मान लीजिए मैं अपनी बेटी को पहलवानी कराने भेजता हूं और मेरा पड़ोसी और गांव के पचास लड़के ये आपकी पोस्ट पढ़ेंगे, तो वो आपस में क्या चर्चा करेंगे कि भाई साक्षी कवै थी, ये जो छोरी रोज जा है, ये यौन शोषण कराने जा है। आपकी पोस्ट से तो यही समझ में आ रहा है ना कि आज जो भी लड़की पहलवानी कर रही है या इससे पहले जिनने भी करी, उनने अपना यौन शोषण कराया है, पहले बंद कमरे में कराया, अब खुले कमरे में होगा। ऐसे में कौन पेरेंट, वैसे ही बेचारी हमारी बेटियों को मौके नहीं मिलते, है ना, दसवीं बारहवीं करा के घर में बैठा लो और फिर ब्याह दो। बड़ी मुश्किल से कुछ बेटियों को, कुछ जो खुशनसीब हैं, जिनके पेरेंट्स थोड़े से प्रोग्रेसिव हैं, वो अपनी बेटियों को बेटों की तरह जो है बराबर मौके दे रहे हैं कि बेटा तू भी कर, तू भी अच्छी बढ़िया डाइट खा, तू भी पहलवानी कर, पढ़ाई कर, कैरियर बना। उन पेरेंट्स को आप क्या मैसेज दे रहे हो अपने ये झूठे अनर्गल प्रलाप करके? मैं इसलिए पहले दिन से कह रहा हूं कि भैया अपनी व्यक्तिगत राजनीति के लिए, अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए हरियाणा की और पूरे पूरे देश की बेटियों का भविष्य चौपट मत करो, उनकी रा, आ, उनके रास्ते में रोड़े मत अटकाओ। तुम्हारा ये, तुम्हारी ये पोस्ट, तुम्हारे ये बयान और ये तुम्हारा अनर्गल प्रचार, झूठा प्रचार सुन के हो सकता है कोई पेरेंट ये डिसाइड कर ले कि ना भाई हमने ना करानी अपनी छोरी को पहलवानी, बारहवीं कर ली, सत्रह साल की होगी, इसको ब्याह दो।
और तुम्हारे इस दुष्प्रचार से किसी एक बच्ची का कैरियर चौपट हो सकता है, क्योंकि उसका पिता, उसका भाई, उसका परिवार आपके इस दुष्प्रचार के बहकावे में आ जाएगा। आज मैं उन बच्चों से भी ये सवाल करना चाहती हूँ जिन्होंने हमारे खिलाफ जंतर मंतर पर धरना दिया था। अगर आज ये नेशनल कराने के लिए धरने पे आते हैं तो मैं उनके साथ बैठने को तैयार हूँ। साथ ही सरकार से फिर अनुरोध कर रही हूँ कि मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए कुश्ती के भविष्य को सुरक्षित करने का काम करें। ये सब साक्षी मलिक जी की पोस्ट है आज फेसबुक पे। अब आप मुझसे सुन लो कि अंडर 15 और अंडर 20 का जो सीनियर सॉरी नेशनल चैंपियनशिप होनी थी पहले ग्वालियर में और अब पटियाले में, जो कि एडहॉक कमेटी कराने जा रही थी, वो क्यों नहीं हुई और क्यों कैंसिल करनी पड़ी? सब जयपुर में जो नेशनल हुआ उसमें तो क्योंकि वो सरकारी नेशनल था तो दो सरकारी टीमों का आना का अनिवार्य था, एक रेलवे दूसरी आर्मी। और रेलवे और आर्मी दोनों में थोड़े अच्छे पहलवान हैं, इंडिया की टॉप की क्रीम बल्कि वहीं भरती है। तो कुछ स्टार वैल्यू जयपुर नेशनल की बची रह गई थी, क्योंकि रेलवे के जितने बड़े पहलवान हैं, जो हमारे स्टार पहलवान हैं, उनका पार्टिसिपेशन हो गया था। तो जिस टूर्नामेंट में या जिस आयोजन में स्टार ही नहीं आए या बड़े पहलवान नहीं आए, बड़े-बड़े नाम नहीं आए, वो तो वैसे ही फ्लॉप हो जाता है। तो जयपुर नेशनल की इज्जत थोड़ी सी बच गई थी क्योंकि आर्मी और रेलवे आ गई थी। और पंजाब ने अपनी ए टीम, पंजाब बल्कि पंजाब ने तो पुणे में भेजी ही नहीं, पंजाब ने अपनी टीम भेज दी थी। और उसके अलावा वो नेशनल क्या हुआ था कि सारे हरियाणा के लड़के, हरियाणा के एक एक वजन में 20-20 लड़के, कोई पौंडीचेरी से, कोई त्रिपुरा से, कोई केरल से, कोई गोवा से, क्योंकि इन स्टेटों ने टीमें तो भेजी नहीं, तो टीमें तो एकदम खाली थी। इसलिए एक कागज पे एक झूठा सच्चा लेटर हेड बना लिया, एक मोहर बनवा ली और उस कागज पे 6, 8, 10 लड़कों के नाम लिख दिए, चलो जी ये हमारी टीम हो गई। कोई पांडिचेरी से लड़ गया, कोई गोवा से लड़ गया, कोई त्रिपुरा से लड़ गया, कोई सिक्किम से लड़ गया। इस तरीके से तो जयपुर नेशनल हुआ, पर इज्जत बचा ली रेलवे और आर्मी के पहलवानों ने। चलो जी खैर हो गया नेशनल।
जूनियर में अंडर 15 वाली में और अंडर 20 वाली में तो ऐसे कोई बड़े नाम आर्मी से और उनसे लड़ने नहीं थे, आने नहीं थे। स्टेटों ने टीम भेजी नहीं जयपुर में, तो वो ग्वालियर भी नहीं भेजते, क्योंकि डब्ल्यू एफ भाई स्टेट यूनिट्स तो wfi से एफिलिएटेड है ना, तो वो तो wfi के आयोजन में अपनी टीम भेजेंगी। तो इस इनको पता लग गया था कि हमारी अंडर 15 और अंडर 20 बहुत बुरी तरह पिट जाएगी, फ्लॉप हो जाएगी, कोई लड़ने ही नहीं आएगा, फिर वही होगा कि वही हरियाणा हरियाणा लड़ेगा। इसलिए पहले इन्होंने ग्वालियर में जो ग्वालियर में जो नेशनल रखा था वो कैंसिल किया। तब तक wfi को मान्यता दे दी यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने। भाई साहब यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने जैसे ही wfi को मान्यता दी, मैं तो पिछले चार महीने से यही बात कह रहा हूं, अरे भाई सिर्फ उस दिन का इंतजार करो जिस दिन यूडब्ल्यूडब्ल्यू का रिकॉग्निशन का एफिलिएशन का लेटर आ जाएगा। वो आ गया। उसके आते ही एडहॉक कमेटी अपने आप खत्म होगी, उसका कोई महत्व नहीं। अब तुम कैंप लगाए रहो, चाहे जो कराए जाओ, कोई मतलब ही नहीं। क्यों? क्योंकि भैया नेशनल कराओगे या कुछ भी कराओगे तो कहीं टीम भेजोगे तो टीम तो यूडब्ल्यूडब्ल्यू लड़ाएगी, और वो यूडब्ल्यूडब्ल्यू किसकी लड़ाएगी? जो आधिकारिक टीम होगी। आधिकारिक टीम किसकी है? चूंकि wfi का बैन हट गया है, वो बैन जो कि चुनाव न कराने की वजह से हुआ था, इसलिए कृपया साक्षी मलिक के इन घड़ियाली आंसुओं के चक्कर में मत पड़ो। ये वो भेड़िए हैं जिन्होंने कुश्ती को कति खा लिया, नाश कर दिया। आपको साक्षी मलिक जी अगर कुश्ती की इतनी चिंता थी ना, तो आप नंदिनी नगर में चला चलाया चला चलाया टूर्नामेंट बीच में बंद नहीं कराती। अगर आपको कुश्ती की इतनी चिंता थी तो आप लखनऊ में चला चलाया कैंप बंद नहीं कराती। अगर आपको कुश्ती की इतनी चिंता थी तो आप wfi के चुनाव को एक साल तक डिले नहीं करती। अगर आपको कुश्ती की इतनी ही चिंता थी तो चुनाव होने के बाद जब अंडर 15 और अंडर 20 का नेशनल्स wfi ने घोषणा की थी कि 31 दिसंबर से पहले पहले हम नेशनल करा देंगे, जिससे जूनियर बच्चों का एक साल बच जाए, आप उसको अपने जूते टेबल पे टेक के, और वो जो नाटक आपने किया था ना आंदोलन करने, ओ, संन्यास लेने का, जूनियर बच्चों का भविष्य और इस कुश्ती का भविष्य आपने खराब किया है। इसलिए ए भेड़ियों, ये घड़ियाली आंसू बहाना बंद करो। wfi ने पूरी तरह फ़ंक्शन करना शुरू कर दिया है, वो अपना काम कर रहे हैं, उन्हें काम कर लेने दो। तुम्हारा ये नाटक, तुम्हारा ये षड्यंत्र, कुश्ती झूठे घिनौने आरोप लगा के पूरी कुश्ती को बदनाम करके, भारत की बेटियों को बदनाम करके, कुश्ती को बदनाम करने का षड्यंत्र करके कुश्ती संघ पे कब्जा करने का आपका ये ऑपरेशन, आपका ये अभियान, आपका ये षड्यंत्र फेल हो चुका है। नया कुश्ती संघ जिसके अध्यक्ष संजय सिंह हैं, वह चुनाव जीत के यू डब्ल्यू डब्ल्यू से मान्यता प्राप्त करके उन्होंने अपना काम, फ़ंक्शन पूरा कार्यकलाप शुरू कर दिए हैं। उन्हें वो कर लेने दो, कुश्ती का जितना नाश करना था कर लिया, अब आगे बख्श दो। इसलिए इन भेड़ियों की ऐसी घड़ियाली आंसुओं भरी फेसबुक पोस्ट पे पब्लिक जो है ध्यान देना बंद करे। अपने बच्चों को पूरे उत्साह के साथ पहलवानी कराइए। बच्चों मेहनत करो, आगे बढ़ो, इन भेड़ियों को नजरअंदाज कीजिए। ये भेड़िए सिर्फ अपनी राजनीति कर रहे हैं, इनको आपकी पहलवानी से, आपके कैरियर से कोई मतलब नहीं है। आपका भला जब भी करेगी तो wfi ही करेगी। ये एक छोटा सा वीडियो बना दिया आज के लिए, क्योंकि आज ये मेरी नज़र पड़ गई sakshimalik के इस घड़ियाली आंसुओं वाली पोस्ट पे, तो इस पर मैंने कहा पब्लिक को एक स्पष्टीकरण देना बहुत जरूरी है। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.